ये क्वेश्चंस करा रहे हैं आप लोगों को ऑपरेशन रिसर्च। ऑपरेशन रिसर्च को दो नाम से जानता है, एक एलपीपी कहीं कहीं हायर एजुकेशन में यदि आप बीएससी, एमएससी या एमबीए, यदि आप बीसीए, एमसीए कर रहे हैं उसमें बहुत अच्छा चैप्टर आता है ऑपरेशन रिसर्च का। ऑपरेशन रिसर्च में क्वेश्चंस रहते हैं हायर एजुकेशन के हैं। हायर एजुकेशन में कई यूनिवर्सिटियों में बीएससी में पढ़ाया जाता है, कई यूनिवर्सिटियों में एमएससी में पढ़ाया जाता है। ऑपरेशन रिसर्च के नाम से बुक्स या उसे LPP linear programming and problem के नाम से जानी जाती है। उसका क्वेश्चन करा रहा हूँ, उसमें सिंप्लेक्स मेथड है। सिंप्लेक्स मेथड को मैं केवल सोल्यूशन बताऊंगा कैसे निकालते हैं। सबसे पहले उसका कंसेप्ट कैसे सॉल्व करना है। कंसेप्ट में सबसे पहले मैं थोड़ा सा सिंपल सॉल्व करता हूँ, फिर बताता हूँ कंसेप्ट उसको क्या-क्या विशेष ध्यान रखना है। सबसे पहले क्वेश्चन दे रखा सामने, आपके क्वेश्चन दिख रहा होगा। क्वेश्चंस देखने के बाद आपको क्वेश्चंस देखना है, फिर उसमें जहाँ पे questions less than and greater than या इक्वल दो वैल्यूज होंगी, तो यहाँ पे सिंपलेक्स, सिंप्लेक्स मेथड में केवल यहाँ पे क्या होगा, लेस देन ही वाले क्वेश्चन सिंप्लेक्स में लगते हैं। नंबर एक, सिंप्लेक्स मेथड में केवल क्या करेंगे, हमारे पास लेस देन वाले ही क्वेश्चंस होंगे। यदि ग्रेटर देन या इक्वल आएंगे तो वो दूसरे मेथड से लगते हैं। पहली number first point, first point less, less than, less than में होगा तो उसमें हम एक वेरिएबल प्लस कर लेते हैं। ऐसा वेरिएबल प्लस करेंगे जो आगे एक आइडेंटिटी के रूप में तीनों या दो यूनिट होंगी, उसमें इक्वेशंस होंगी, उसमें एक आइडेंटिटी बन जाए। आइडेंटिटी कैसे बनती है मैं दिखाता हूँ, क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। आइए क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। ठीक, तो यहाँ पे हमारे पास ये थ्री इक्वेशंस दे रखी हैं, तो यहाँ पे इसके यदि हम पॉइंट लिखते हैं, देखिए कोफिशिएंट लिखते हैं, पहले हम इसको क्या किया, देखिए three x one plus two x two plus four x three plus इसमें हमने एक्स फोर को ऐड कर दिया, इक्वल हंड्रेड कर लिया। ठीक है, समझ में आ रहा। फिर अगेन मैंने इसमें प्लस किया x one plus four x two plus two x three plus इसमें एक्स फाइव को ऐड कर लिया, इक्वल टू जीरो कर लिया। ठीक, अगेन यहाँ पे हमने लिखा x one plus x two plus three x three plus x six equal to hundred. ठीक, यदि हम इन कोफिशिएंट की बात करें, यहाँ पे जो हमारे पास टेबल दे रखी है उसकी कोफिशिएंट की बात की जा रही है। कोफिशिएंट की बात करते हैं तो देखिए हमारे पास आ जा रहा है three two four, three two four, second में आता है वन फोर टू, थर्ड में है वन वन थ्री। कोफिशिएंट मतलब इस नंबर का मल्टीपल, इस नंबर का मल्टीपल, आई होप समझ में आ रहा होगा। कोफिशिएंट मतलब मल्टीपल। ठीक, तो यहाँ पे इसके मल्टीपल हो गए। अब यहाँ पे कहने मतलब ये है एक आइडेंटिटी बननी चाहिए। देखिए यहाँ पे मैंने प्लस किया इसमें फोर, तो ये फोर, यहाँ पे थ्री है तो यहाँ पे हो गया फोर, फोर का कितना है वन, तो ये जीरो जीरो, यहाँ पे हुआ zero one zero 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 one, विशेष ध्यान रखेंगे। तो ये हमारे पास क्या हुआ, ये कोफिशिएंट उसके सभी इस वाले के कोफिशिएंट ही लिखे गए हैं। रिपीट, इस वाले के कोफिशिएंट मैंने यहाँ पे डिनोट कर दिया है, नोट करके लिख दिया है। आई होप समझ में आया होगा। मैं रिपीट करता हूँ क्वेश्चंस। यहाँ पे लेस देन दे रखा है हंड्रेड, तो इसमें यहाँ पे देखो फोर फोर जीरो है, फाइव जीरो है, तो यहाँ पे फोर फाइव जीरो जीरो है। आई होप समझ में आ रहा होगा। यहाँ पे इसके ऊपर अब देखिए ये क्वेश्चंस मैंने इसके नंबर लिख दिए। नंबर लिखने के बाद इसी नंबर को मैं क्या करता हूँ, आप लोग अलग नीचे लिखेंगे टेबल बना के, मैं इसी में कर रहा हूँ, आपको इसके नीचे टेबल बनानी है। आई रिपीट, आप लोग इसके नीचे टेबल बनाएंगे। तो यहाँ पे लिखते हैं टेबल फर्स्ट, किसकी, सिंप्लेक्स मेथड की टेबल फर्स्ट, टेबल फर्स्ट, ठीक। टेबल फर्स्ट में क्या हो जाता है, जो नंबर हमने वेरिएबल्स प्लस किए हैं उनको इधर लिखना है। तो हमने प्लस किया एक्स थ्री, एक्स फोर और एक्स फोर फाइव सिक्स, तो यहाँ पे फोर फाइव सिक्स, सॉरी, तो यहाँ पे हुआ फोर फाइव सिक्स प्लस किए, दिख रहा होगा ना। तो यहाँ पे मैंने प्लस किया, उसके बाद यहाँ पे ये तो हो जाता है, यहाँ पे लिखते हैं सी बी के बाद एक्स बी, ये हो जाता है X one, X two, X three, X four, X five, X six. विशेष ध्यान रखेंगे, ऊपर मैं रफ करता हूँ, ठीक। लिखने के बाद अब देखिए, अब इनको बॉक्स में ड्रॉ कर देना। बॉक्स में ड्रॉ करेंगे बहुत अच्छा क्वेश्चन हो जाता है। बॉक्स में ड्रॉ करिए, कैसे ड्रॉ करेंगे देखिए, ठीक। तो यहाँ पे मैंने इसको क्या करना, आपको टेबल में ड्रॉ कर देना है। टेबल में ड्रॉ करेंगे जैसे, ठीक है। ये इसलिए बता रहा हूँ कि आपको स्पष्ट दिखे, स्पष्ट समझ में आए कैसे क्या करना है क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए, ठीक। तो यहाँ पे अब हमने क्या किया, यहाँ पे जो एक्स बी, एक्स और सी बी, यहाँ पे सी बी के जो पॉइंट होते हैं, सी बी के पॉइंट यहाँ पे जो हम एक्स जेड में होते हैं, जेड वाले जो हमारे पास नंबर होते हैं, ये नंबर यहाँ पे क्या है देखिए, ये नंबर यहाँ पे कोई नहीं है, तो यहाँ पे जीरो जीरो जीरो, विशेष ध्यान रखेंगे, ठीक है। ये ऐसे है यहाँ पे जीरो जीरो, ठीक है। यहाँ पे एक्स बी जो हमारे पास नंबर गिवन होते हैं हंड्रेड, एक्स बी जो नंबर गिवन होंगे वो लिखेंगे, तो यहाँ पे हो जाता है हंड्रेड हंड्रेड हंड्रेड, विशेष ध्यान रखेंगे, ठीक। हंड्रेड हंड्रेड होने के बाद अब क्या करते हैं, यहाँ पे नंबर दे रखे हैं, तो यहाँ पे हमारे पास आ जाता है जेड, जेड आई, तो यहाँ पे क्या होता है, जेड के नंबर जितने नंबर ये लिखे हैं, तो यहाँ पे हमारे पास देखिए ये इसके लिए जेड बन गया two x one plus five x two plus seven x three plus zero x four plus zero x five plus zero x six, विशेष ध्यान रखेंगे। तो यहाँ पे जीरो जीरो हो गया, तो हमारे पास यहाँ पे नंबर क्या है देखिए, ये टू, तो ये टू, फिर again five, again seven, zero zero zero, विशेष ध्यान रखेंगे। अब यहाँ पे नोट करना, विशेष ध्यान रखना है, अब जो हमारे पास मेथड, ये तो हमने टेबल तैयार कर दी। टेबल तैयार करने के बाद, कंप्लीट टेबल होने के बाद क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। कैसे सॉल्व करते हैं? सबसे पहले हमें क्या करना होता है वो ध्यान ध्यान देना है, ठीक। सबसे पहले फर्स्ट स्टेप में हमें क्या करना है, फर्स्ट स्टेप में हमने लिखा यहाँ पे C B multiply, C B multiply होगी किससे, एक्स वन के साथ। सी बी मल्टीप्लाई होगी एक्स वन के साथ, एक्स वन या एक्स आई कर लेंगे, ठीक। माइनस यहाँ पे हमारे पास जेड आई, विशेष ध्यान रखेंगे, ये रूल्स बन जाता है हमारे पास, ठीक। इस रूल्स के अकॉर्डिंग सॉल्व करेंगे क्वेश्चंस तो अच्छा रहेगा। जैसे हम देखो यहाँ पे हमारे पास क्या है, सी बी, सी बी हमारे पास है जीरो जीरो जीरो, विशेष ध्यान रखेंगे। वो हमारे पास एक्स वन कितना हो गया, देखिए ये हो गया three one zero one one, यहाँ पे वन भी है, ठीक, वन, ठीक। अब देखिए इस नंबर की इसके साथ मल्टीप्लाई किया थ्री, फिर इस नंबर की मल्टीप्लाई किया जीरो, इस नंबर की इसके साथ मल्टीप्लाई किया जीरो, ये जीरो, ये जीरो, तो इन सभी को प्लस किया कितना आया जीरो, इन सभी का सम आ गया जीरो। जीरो आने के बाद जेड माइनस करना है, जेड हमारे पास कितना है टू, तो ये माइनस टू। तो यहाँ पे फर्स्ट टेबल में जो हमारे पास जेड के वैल्यू होती हैं वो सेम वैल्यू ऐसे ही निगेटिव के साथ आ जाती हैं। किसी किसी बुक में पॉजिटिव वैल्यू को इनकमिंग कराते हैं, पॉजिटिव वैल्यू जो हाईएस्ट होती है उसको इनकमिंग कराते हैं क्वेश्चंस में, या आप मिनिमम करें या पॉजिटिव करें, मिनिमम करें या मैक्सिमम, क्वेश्चन सॉल्व दोनों मेथड से होता है। यहाँ पे हम मिनिमम क्वेश्चंस लेके सॉल्व करा रहे हैं, मिनिमम आसान रहता है, ठीक, मैक्सिमम भी कर सकते हैं, ठीक। तो यहाँ पे हमने क्या लिखा, यहाँ पे माइनस टू, इधर आएगा माइनस फाइव, इधर आएगा minus seven, zero zero zero, ठीक। अब यहाँ पे जो मैक्सिमम मिनिमम नंबर होगा, मैक्सिमम मिनिमम यानी कि बड़ा छोटा नंबर, बड़ा छोटा नंबर हमारे पास क्या है सेवन, सेवन को हम लिखेंगे incoming, incoming number, seven हो जाएगा हमारा इनकमिंग नंबर, ठीक। इनकमिंग एलिमेंट होने के बाद विशेष ध्यान रखेंगे, ये रूल फर्स्ट हुआ, यहाँ पे लिखता हूँ रूल फर्स्ट। रूल फर्स्ट में हमने क्या किया, C B X B minus Z one, ठीक, रूल फर्स्ट हो गया। रूल सेकंड में हमारे पास हो जाता है जो हमारे पास इनकमिंग नंबर होगा, इनकमिंग नंबर यहाँ पे मैक्सिमम एंड मिनिमम किसके लिए इक्वल क्या हो जाता है हमारे पास जो X B upon incoming incoming number, कमिंग नंबर, विशेष ध्यान रखेंगे। यहाँ पे क्या हो गया हमारे पास, देखिए जो हमने इनकमिंग कराया है उससे एक्स बी को डिवाइड करके यहाँ पे आगे लिखना होता है, यहाँ पे इधर मैक्सिमम मिनिमम, ठीक। मैक्सिमम मिनिमम हमारे पास आने के बाद हम क्या करते हैं, देखिए इस नंबर को एंट्री कराए, किसको, इसको, इस नंबर से इसको डिवाइड करेंगे, यहाँ पे आ जाएगा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव आएगा। इसको इससे डिवाइड करेंगे फिफ्टी, इस नंबर को इससे डिवाइड करेंगे कितना हो जाएगा, फिफ्टी लिखा, ये हंड्रेड अपॉन थ्री। अब इसमें मिनिमम नंबर कौन सा है, मिनिमम यहाँ पे देखा, मिनिमम यहाँ पे, यदि यहाँ पे हाईएस्ट देखते तो यहाँ पे भी हाईएस्ट से क्वेश्चन लगाते हैं, विशेष ध्यान रखेंगे। हाईएस्ट नीचे देखेंगे तो हाईएस्ट मैक्सिमम मिनिमम देखेंगे, मिनिमम यहाँ देख रहे हैं तो मिनिमम वहाँ से क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन दोनों मेथड से सॉल्व होता है, ठीक। तो यहाँ पे हम आगे चलते हैं, मिनिमम क्वेश्चन हमारे पास ये है, मिनिमम डिजिट, तो ये हमारे पास हो गया आउट गोइंग, आउट गोइंग एलिमेंट, ठीक, आउट गोइंग एलिमेंट हो गया। यहाँ से आपकी फर्स्ट टेबल कंप्लीट हो जाती है, यहाँ तक आपकी फर्स्ट टेबल कंप्लीट हो जाती है। फर्स्ट टेबल में हमारे पास क्या करना आपको, सबसे पहले C B X B minus Z करना है, मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है, जो हमारे पास क्या होगा, एक्स बी को इनकमिंग नंबर से डिवाइड करते हैं, एक्स बी को इनकमिंग नंबर से डिवाइड करते हैं, डिवाइड करने के बाद हमारे पास आउट गोइंग आ गया। आउट गोइंग नंबर, आउट गोइंग और इनकमिंग नंबर का मीट पॉइंट, रिपीट, आउटगोइंग और इनकमिंग नंबर का मीट पॉइंट वो की एलिमेंट कहलाता है, ठीक। तो रूल थर्ड, की एलिमेंट, ठीक, की एलिमेंट कहलाता है हमारे पास, क्या कहलाता है, की एलिमेंट। की एलिमेंट जो इसका मीट पॉइंट होगा, मीट पॉइंट कितना हमारे पास, फोर, तो ये हो गया फोर, ठीक, ये की एलिमेंट फोर हो गया। उसके बाद फोर्थ स्टेप में की एलिमेंट को की एलिमेंट के रिप्लेस करना है वन, यानी कि वहाँ पे वन आ जाए, ठीक। की एलिमेंट को वन लाने के लिए हम क्या करेंगे, जो हमारे पास ये नंबर है इसको डिवाइड कर देंगे, इस नंबर को क्या करना है, फोर से डिवाइड कर देंगे, की एलिमेंट आ जाएगा, ठीक। तो आगे टेबल बनाता हूँ सेकंड, इधर ही टेबल, टेबल सेकंड, ठीक। टेबल सेकंड में हमारे पास इनकमिंग नंबर जो हुआ है ये आउटगोइंग हट जाएगा, ये एक्स फोर हट जाएगा, उसकी जगह पे क्या आ जाएगा, एक्स थ्री। तो यहाँ पे हमने लिखा X three X five X six, ठीक। C B X B X one X two X three X four X five X six. यहाँ पे देखो एक्स फोर गायब हो गया, तो यहाँ से एक्स फोर गायब करना चाहिए, हटा दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, या रखिए या हटा दीजिए, तो हम हटा देते हैं यहाँ पे, ठीक। तो इसको गायब कर दिया। अब क्या करेंगे, वैल्यू पुट करना है। वैल्यू पुट करने में विशेष ध्यान रखना है आपको, ठीक, अब देखिए यहाँ पे जो हमारे पास एक्स बी, एक्स बी हमारे पास क्या था, एक्स थ्री, थ्री की वैल्यू यहाँ पे देखिए एक्स थ्री, थ्री की वैल्यू यहाँ पे कितनी है सेवन, ये एक्स थ्री की वैल्यू यहाँ पे सेवन है तो यहाँ पे सेवन आ जाएगा, इन दोनों का जीरो जीरो। ठीक, एक्स थ्री की वैल्यू कितनी आ गई सेवन, बाकी जीरो जीरो। अगेन अगेन अब क्या करते हैं, की एलिमेंट, की एलिमेंट का क्या काम है, की एलिमेंट का यूज होता है कि उसी रो को की एलिमेंट से डिवाइड कर दें, की एलिमेंट के रिप्लेस वन हो जाए, की एलिमेंट की जगह पे एक बन जाना चाहिए। ठीक, तो वहाँ पे एक बनने का कैसे, यहाँ पे इसको हम डिवाइड करेंगे तो देखिए जैसे हंड्रेड को डिवाइड करेंगे ट्वेंटी फाइव, फिर अगेन आ जाएगा three upon four, again one upon two, one one, यहाँ पे वन अपॉन फोर, फिर जीरो, अगेन जीरो। ठीक, यहाँ पे देखिए फोर हमारे पास हट गया तो ये फाइव वाला जीरो है, विशेष ध्यान रखेंगे, ये जीरो। अब क्या करना है, fifth step, one one column, column में ऑल जीरोस कर देने हैं, ऑल जीरोस, वन के अलावा वन को छोड़ के सभी को क्या कर देना आपको, जीरोस कर देना है, सभी को क्या करना है, जीरो कर देना है। उसके नीचे या ऊपर जितने भी रो हैं, रो में कॉलम में जितने भी नंबर्स होंगे सभी को जीरोस कर देना है। जीरोस कैसे करना है वो बताऊंगा, बहुत अच्छा है कंसेप्ट क्लियर करिए। ठीक, तो यहाँ पे जीरो करने के लिए यहाँ पे क्या है, देखिए जीरो में किसको करना, थ्री के नंबर, थ्री के नंबर नीचे क्या है टू, टू यहाँ पे है ना, तो इस वाले को हम क्या करते हैं टू से पूरे को मल्टीप्लाई कर देते हैं। इस वाले को टू से मल्टीप्लाई, सी बी को नहीं, सी बी को छोड़ के टू से मल्टीप्लाई करेंगे, इसमें इसको माइनस कर देते हैं तो क्या आएगा, देखिए ये हुआ फिफ्टी, तो यहाँ पे फिफ्टी, विशेष ध्यान रखेंगे। टू से मल्टीप्लाई किया यहाँ पे टू से तो वन बाई टू, यहाँ पे कितना है वन, यहाँ पे one by three by two, ये आया थ्री अपॉन टू, तो यहाँ पे वन से माइनस करेंगे कितना आएगा, देखिए टू यानी कि माइनस वन बाई टू। ठीक है, अब इस वाले में हमने क्या किया, इसमें टू से मल्टीप्लाई किया वन, इसमें से करेंगे थ्री जीरो। ठीक, यहाँ पे तो जीरो, फोर वाले में ये फाइव में माइनस वन करते हैं वन, ये जीरो, विशेष ध्यान रखेंगे। ठीक है, अगला इसे करेंगे, सॉल्व करिए फटाफट, मैं लिख रहा हूँ, आप सॉल्व करिए, नहीं है। ठीक, टेबल कंप्लीट होने के बाद अब यहाँ पे क्या करना है, हमने बताया था इस नंबर की इसके साथ मल्टीप्लाई, जैसे इसकी नंबर की इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा कितना, देखिए इसकी यहाँ पे हो जाएगा twenty one upon four minus यहाँ पे नंबर कितना है वो भी लिख लो, यहाँ पे टू फाइव सेवन ज़ीरो ज़ीरो, ठीक। माइनस टू करेंगे तो एट, एट माइनस करेंगे तो बचेगा प्लस का थर्टीन अपॉन फोर, ठीक। थर्टीन अपॉन फोर प्लस का नहीं लेना है, प्लस का आपको डिनोट नहीं करना, हम निगेटिव की बात कर रहे हैं, ठीक। अगेन चलते हैं, जैसे हमने इस पर किया, इस पर मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा ट्वेंटी, यहाँ पे इसमें seven upon two, seven upon two, तो यहाँ पे हुआ seven upon two minus five, यानी कि माइनस थ्री अपॉन टू, ये यहाँ पे अगेन इसमें नहीं, ये नंबर यहाँ पे रहेगा, इसमें आया यहाँ पे थर्टीन अपॉन फोर, यहाँ पे माइनस थ्री अपॉन टू, यहाँ पे जीरो जीरो जीरो। इसमें मिनिमम नंबर कौन सा है, ये ये हमारा फिर इनकमिंग नंबर हुआ। इस नंबर को इनकमिंग करने के बाद फिर अगेन अगेन सेम ये नंबर इनकमिंग हुआ, इस नंबर को इनकमिंग करने के बाद जैसे हम इनकमिंग करेंगे इसको डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे हो जाता है हमारे पास फिफ्टी, ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा फिफ्टी अपॉन थ्री, ये हो जाता है निगेटिव का साइन है यहाँ पे, तो ये निगेटिव, निगेटिव हमें यूज नहीं करना है। तो यहाँ पे क्या है मैक्सिमम अपॉन मिनिमम, तो मिनिमम नंबर हमारे पास ये हो गया, ये हमारे पास हो गया आउट गोइंग, आउट गोइंग हो जाता है। आउट गोइंग होने के बाद थर्ड टेबल बन जाती है। आउट गोइंग होने के बाद थर्ड टेबल, थर्ड टेबल जैसे हम बनाएंगे यहाँ पे टेबल नंबर थर्ड में सेम वही काम करना है, ये तो हमारे पास रहेगा ही, X three X two X two X six, ये हुआ हमारे पास C B X B X one X two X three, फिर एक्स थ्री एक्स फोर गायब, एक्स फाइव गायब, एक्स सिक्स, ठीक, वो दोनों गायब कर दिए। अगेन क्या करते हैं, वैल्यू रखते हैं, जैसे हम वैल्यू रखेंगे अब यहाँ पे इसकी वैल्यू तो टू सेवन, टू की वैल्यू कितनी है फाइव, तो यहाँ पे फाइव जीरो, ये दोनों तो वैल्यू यहाँ से उठा लेते हैं, ये वाली, ठीक। ये उठाने के बाद अब यहाँ पे एक्स, अब यहाँ पे विशेष ध्यान देना, जो हमारे पास की एलिमेंट बना, की एलिमेंट क्या है, ये की, की को इस नंबर से डिवाइड कर देते हैं। जैसे डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा फिफ्टी अपॉन थ्री, ठीक। इसको जैसे डिवाइड करेंगे माइनस का वन अपॉन सिक्स, ये हो गया वन, ठीक। जीरो को डिवाइड करेंगे तो जीरो ही रहेगा, जीरो, फिर सिक्स वाले में जीरो, अब हमें करना क्या है, इस वन के ऊपर ये, इसके ऊपर ये नंबर है, ठीक, इसको फिर हम क्या करेंगे, इस वाले नंबर को टू से डिवाइड कर देंगे। इसको जैसे हम टू से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे नीचे लिख देता हूँ, देखिए fifty upon six, fifty upon six यहाँ पे हो जाएगा minus one upon twelve, one upon two, zero zero, ठीक। माइनस करना है यहाँ पे इसको, तो ये जैसे माइनस करेंगे तो हमारे क्या हो जाता है, देखिए ये हो गया पच्चीस माइनस, ठीक। जैसे इसको करेंगे पच्चीस, पच्चीस को छः बार यानी कि डेढ़ सौ माइनस पचास बटे ये, तो जैसे इसको डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा सौ बटे सिक्स, यानी कि डिवाइड कर देंगे पचास बटे तीन, तो ये आ गया हमारे पास फिफ्टी अपॉन थ्री, ठीक, फिफ्टी अपॉन थ्री आ जाता है। फिफ्टी अपॉन थ्री आने के बाद यहाँ पे इसको माइनस करना है, अगेन इस वाले नंबर को माइनस करेंगे। यहाँ पे जैसे आप माइनस करेंगे, माइनस से करके दिखा रहा हूँ, माइनस आप करते रहिए, टेबल फुल फिलअप हो जाएगा। मैं टेबल फिलअप करके बताता हूँ, फिर देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है। हाँ ठीक, ये टेबल कंप्लीट हो गया। टेबल कंप्लीट होने के बाद देखिए यहाँ पे ऑल वैल्यू नीचे की जो आ रही हैं सभी पॉजिटिव आ रही हैं। पॉजिटिव आने पे हमारे पास फिजिबल सोल्यूशन आ जाता है, पॉजिटिव आने पर हमारे पास वेरिएबल्स के आंसर आ जाते हैं। तो यहाँ पे आंसर पॉजिटिव जब तक नहीं आएगा तब तक हम टेबल कंप्लीट करते रहेंगे। टेबल कंप्लीट करने के बाद यहाँ पे हमारे पास आ गया, तो देखिए ये क्या है, एक्स थ्री, तो यहाँ पे आ जाता है एक्स थ्री इक्वल टू कितना, फिफ्टी अपॉन थ्री। अगेन है X two equal to, X two equal to fifty upon three, X three X one, X one इसमें नहीं तो X one equal to zero, X one नहीं है, X one equal to zero, ठीक। अब इन वैल्यू को उठा के मैक्सिमम में रख देंगे, मैक्सिमम वैल्यू निकल आएगी। मैक्सिमम की बात कर रहा था, तो यहाँ पे हम इधर आइए क्वेश्चंस, यहाँ पे मैक्सिमम की वैल्यू रखते हैं टू मल्टीप्लाई फिफ जीरो, पहले में जीरो, फिर plus five multiply fifty upon three plus seven multiply fifty upon three, ठीक। तो यहाँ पे fifty upon three, fifty upon three common ले लेते हैं, तो फिफ्टी अपॉन थ्री ब्रैकेट में फाइव प्लस सेवन, तो हो गया fifty multiply twelve upon three, ठीक। मल्टीप्लाई कर देंगे, बारह पंचे साठ, छः सौ, इसको या डिवाइड कर दीजिएगा, कितना हो जाएगा फोर, यानी कि दो सौ आंसर। आप कैसा भी कैसे भी सॉल्व कर दीजिएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन से समझ में आया हो कमेंट करिए, पूछिए, मैं अगला क्वेश्चन कराऊंगा। बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं, देखते रहिए, कंसेप्ट पे ध्यान रखेंगे। धन्यवाद।